Hey guys, welcome back to Study Medium channel. तो आज मैं आपको बताऊंगा K G M U B S C nursing 2022 का फॉर्म कब तक आएगी, ठीक है, और फाइनली इसका एग्ज़ाम कब तक होने वाला है, कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकते हैं, इसको अप्लाई करने के लिए फ़ीस कितनी लगेगी, इसकी सिलेबस क्या होगी और इसमें कितने सीट होते हैं, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले ये फॉर्म को कौन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, जो भी ट्वेल्थ पास किए हो वो ये फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और स्पेशली अगर आप यूपी स्टेट से हो तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा, क्योंकि यूपी के लिए ये स्पेशल है और अदर स्टेट के लिए भी आपको, अ, मिल जाएगी, लेकिन यूपी वाले को ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। तो ट्वेल्थ पास होना चाहिए, स्ट्रीम आपका साइंस होना चाहिए, ठीक है। और इसमें जो एग्ज़ाम होता है वो आपका कितना टोटल मार्क्स का होता है, 200 मार्क्स का होता है, ठीक है। टोटल 200 मार्क्स होते हैं और 200 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। प्रीवियस ईयर इतना ही हुआ था, ठीक है। और इसमें, अ, अगर आप कोई भी क्वेश्चंस गलत करते हो तो नेगेटिव मार्क्स नहीं काटे जाते, ठीक है। तो नेगेटिव मार्क्स जो होते हैं इसका बिल्कुल भी नहीं होते, मतलब आप, अ, पूरा 200 लगा के आ सकते हो, आपका कोई भी नेगेटिव काटा नहीं जाएगा, ठीक है। और इसका जो पेपर होता है ना, उसका जो लैंग्वेज होता है, पेपर का लैंग्वेज, वो एक ही मीडियम में होता है, इंग्लिश मीडियम में, ठीक है, एक ही लैंग्वेज में होता है, इंग्लिश में होता है, ओके। अब मैं आपको इसको बता देता हूँ, इस फॉर्म को भरने के लिए फ़ीस कितनी लगती है। तो जितने भी, अ, जनरल और ओबीसी वाले हैं, ठीक है, उनको ये फॉर्म भरने के लिए 2000 लगते हैं। प्रीवियस ईयर 2000 लगे थे। और जो भी एस टी एस सी हैं, एस सी एस टी जो भी कैटेगरी से बिलोंग्स करते हैं, उनको 1200 लगे थे, ठीक है, 1200 और 2000 लगते हैं जनरल ओबीसी के लिए ये फॉर्म भरने के लिए। अब मैं आपको बता दूं ये फॉर्म कब तक आएगी। प्रीवियस ईयर अगर आप देखोगे तो फॉर्म बहुत ही डिले हुई थी और एग्जाम भी बहुत ही लेट हुआ था, लेकिन इस साल लेट नहीं होने वाला है, क्योंकि आपको पता होगा प्रीवियस ईयर सिचुएशन ख़राब थी। तो इस साल ये फॉर्म जो है ना मई के एंड तक आ जाएगा, ठीक है, मई के एंड तक आ जाएगा, मतलब लास्ट मई तक ये फॉर्म आपको आ जाएगा। और एग्ज़ाम कब होगी, तो जब भी ये फॉर्म आती है ना उसके विद इन थर्टी डेज़, मतलब एक महीने में एग्ज़ाम ले लेती है, एक महीने में एग्ज़ाम ले लेती है, बिफोर एक महीने एग्ज़ाम ले लेती है। अगर मई में ये फॉर्म आएगी तो कंफर्म आपका एग्ज़ाम जो है ना जून में हो जाएगा, ठीक है, जून में कंफर्म आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं है, ओके। इसमें कोई भी नेगेटिव मार्क्स नहीं होती, तो सारे आप अटेम्प्ट कर सकते हो। अब मैं आपको इसको बता देता हूँ सिलेबस क्या होता है। इस एग्ज़ाम का जो सिलेबस होता है ना बहुत ही अच्छा होता है। इसमें आपको देखने को मिल जाएगा नर्सिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, सबसे पहला नर्सिंग एप्टीट्यूड, ये आपको पढ़ने का जरूरत है, ये सबसे इंपॉर्टेंट, अ, सब्जेक्ट है। इसमें से 20% क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, टोटल क्वेश्चंस में से 20% नर्सिंग एप्टीट्यूड के ही क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको देखने को मिल जाएंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, ये तो मिलेंगे मिलेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो ये तीनों ही कंपलसरी है। उसके बाद आपको मिल जाएंगे जीके, जीके के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद जनरल इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश के भी क्वेश्चन रहते हैं, जीके के भी रहते हैं। और नर्सिंग एप्टीट्यूड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस, अ, ट्वेंटी परसेंट क्वेश्चंस रहते हैं। और ज़्यादा वेटेज आप देखोगे तो पीसीबी का रहता है, पीसीबी से लगभग आधा क्वेश्चंस रहते हैं। तो इस तरह सिलेबस रहता है, ठीक है। तो जैसे ये फॉर्म आएगी मैं अपडेट कर दूंगा वीडियो के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। और, अ, नर्सिंग एप्टीट्यूड का तैयारी हम करा देंगे
और पीसीबी की ऑलरेडी चल रही है, आप जाके देख सकते हो।
बने रहिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।